बड़ी धूमधाम से सब काम संपन्न हो गए थे। पूर्व दिशा की ओर से उठते हुए काले बादलों को देखकर ब्रह्मदत्त ने चिंतित स्वर में कहा, यजमान थोड़ा जल्दी कर लीजिए, हमें जाना भी पड़ेगा। यजमान ने जवाब दिया, घबराइए मत पंडित जी, यह ऐसे ही बादल हैं, निकल जाएगा। हवा चलने लगी है, देखो बादलों को उड़ा ले जाएगी। यजमान ने तो अपनी जगह ठीक ही कह दिया था, लेकिन जो तन लागे सो तन जाने। अपनी पीड़ा को पंडित जी ही समझते थे। जाना तो पंडित जी को था। उनके अंदर दुश्चिंताओं के बवंडर उठने लगे। पंडिताइन वहां घर में अकेली हैं। घर भी ऐसा ही बना हुआ है, कमजोर जर्जर, ना किसी जंगली जानवर से रक्षा, ना तगड़ी आंधी या भयानक बरसात को झेलने की ताकत रखता है। पंडित ब्रह्मदत्त चिंतित दृष्टि से आकाश की ओर देखने लगे। यहां से उनके घर की दूरी भी बहुत ही है। पैदल जाते जाते तो बहुत रात हो जाएगी। अगर मौसम खराब हुआ तो मुसीबत और आ जाएगी। रास्ते में बीहड़ बियाबान रास्ता है। इन्हीं सोच विचार में पड़कर वह अनमने ढंग से रहा सहा काम पूरा करवाने लगे। पंडित ब्रह्मदत्त बहुत ही जाने माने विद्वान ब्राह्मण थे, बहुत ही सच्चे और सरल स्वभाव के थे। उनके परिवार में उनकी पत्नी माया, बेटा अशोक दत्त, बड़ा बेटा ज्वाल दत्त और अपने आप, बस कुल चार प्राणी ही थे। सीधे सरल ढंग से जीवन की गाड़ी चल रही थी। उन्होंने बहुत ही ज्यादा की लालसा कभी नहीं की थी और ना ही कोई उन्हें असंतोष था। संतोष और सम्मत संतोष और संपन्नता यह दोनों विरोधी चीजें हैं। संतोष और संपन्नता ये दोनों विरोधी चीजें हैं। जहां पर संतोष होगा वहां संपन्नता तो हो ही नहीं सकती, क्योंकि उसमें आगे कुछ करने की महत्वाकांक्षा ही नहीं रह जाती है। यही वजह थी कि उनका जीवन भी घिसट घिसट कर चल रहा था, या यूं कहें कि सीधा साधा जीवन चल रहा था। दोनों बेटे भी उनके आज्ञाकारी थे। बहुत ही सुंदर पढ़ने लिखने में भी कुशाग्र बुद्धि के थे। आज जब वे पूजा करवाने आए थे तो उनके दोनों बेटे भी जिद करके उनके साथ ही चले आए थे। इस तरीके से उन्हें घूमने को भी मिल गया था और उनके साथ में रहकर थोड़ा बहुत पूजा पाठ का भी उन्हें ज्ञान हो जाता था।
पंडित ब्रह्मदत्त पूजा पाठ सर्वोत्तम विधि से करवाते थे, इसलिए दूर दूर से लोग उन्हीं को बुलाते थे। उनकी कीर्ति दूर दूर तक फैली हुई थी। आज भी वे अपने यजमान के यहाँ यज्ञ करवाने के लिए आए हुए थे, जो उन्हें गृह प्रवेश के उपलक्ष्य में करवाना था। आज यजमान के यहाँ रिश्तेदारों, परिचितों की भीड़ लगी हुई थी। सब काम निपटाते निपटाते बहुत देर हो चुकी थी। तब तक मौसम बदलने लगा था। उसी को देखकर पंडित ब्रह्मदत्त चिंतित होकर बोले कि थोड़ी जल्दी कर दीजिए, हमें जाना भी पड़ेगा। यजमान ने कहा, हाँ हाँ, आप ठीक कहते हैं, पर पंडित जी मौसम सही नहीं है, बच्चे भी साथ हैं, आपको दूर जाना भी है, तो आज आप यहीं रुक जाइए। लेकिन पंडित जी ने मन में सोचा कि पंडिताइन घर में अकेली है, बेटों को तो साथ लेकर आए हैं, मौसम भी ठीक नहीं है, अकेली वह घबराएगी। इसलिए उन्होंने कहा, नहीं नहीं, हमें जाना ही होगा। मजबूर होकर यजमान ने कहा, ठीक है, जैसी आपकी इच्छा, चलिए। यजमान ने उनके लिए खूब ढेर सारी दान दक्षिणा, खाने पीने का सामान बांध दिया, कुछ रुपए दिए और वो सब रवाना हो गए। मित्रों, यह वह जमाना था जब आजकल की भांति सड़कों का जाल नहीं हुआ करता था, ना ही आवागमन के सवारी के साधन थे। ज्यादातर यात्रा पैदल ही करनी पड़ती थी। दस बारह कोस तो लोग यूं ही चले जाया करते थे और आजकल की भांति ज्यादा आबादी नहीं थी। पेड़ पौधों की बहुतायत थी, इसलिए रास्ते बहुत ही बीहड़ और बियाबान होते थे। उन तीनों बाप बेटों को यजमान के घर से निकले हुए एक घंटा हुआ था कि बादलों ने अपना रंग दिखाना शुरू कर दिया और मूसलाधार बारिश होने लगी। बिजली कड़कड़ाने लगी और फिर इतनी जोर से कड़क कर कहीं गिरी कि वे तीनों घबरा गए और एक घने पेड़ के नीचे खड़े हो गए। वे बारिश रुकने का इंतजार करने लगे। थोड़ी देर बाद बारिश धीमी हुई, लेकिन वे तीनों बहुत ही ज्यादा भीग गए थे। वैसे भी यह जाड़े की ऋतु थी, अब पानी थोड़ा थमा था। उन्होंने अपना आगे का सफर शुरू किया। घने बादलों के कारण अंधेरा छाया हुआ था। अब जल्दी जल्दी में वे लोग चले जा रहे थे कि कैसे भी हो जल्दी से घर मिले, लेकिन अभी तो बहुत दूरी थी। बारिश में कपड़े भीग कर उनके शरीर से चिपक गए थे। बर्फीली हवा जोरों से चलने लगी थी। वह तीर की तरह वह तीर की तरह हड्डियों में घुसती जा रही थी।
तीनों ही जाड़े के कारण थर-थर कांप रहे थे। उनके दांत बज रहे थे, होंठ नीले पड़ गए थे। उन्हें ऐसा लग रहा था कि कहीं से थोड़ी आग तापने को मिल जाए या कोई सूखा गर्म वस्त्र पहनने को मिल जाए तो इन गीले वस्त्रों से मुक्ति पाकर कुछ राहत मिले। लेकिन वहां उस बीहड़ बियाबान में कहां कुछ रखा था। अचानक कहीं दूर आग की लपटें दिखाई दी तो बड़ा बेटा जाड़े में कांपते हुए बोला, पिताजी वह देखो आग, चलो वहां पर भागकर चले, नहीं तो मुझे लगता है मेरी तो आज मौत ही हो जाएगी। दांत बज रहे हैं, पसलियों में ठंड घुसी जा रही है। छोटे बेटे अशोक दत्त ने कहा, हाँ पिताजी, चल तो रही, जल तो रही है, चलिए वहां चलते हैं। पंडित ब्रह्मदत्त भी ठंड से कांप रहे थे। तीनों के कदम बढ़ते चले गए। थोड़ी ही देर के पश्चात वह वहां पहुंच गए तो उन्होंने देखा कि यह तो शमशान है और यहाँ चिता जल रही है। पानी बरस चुका था, चिता ठंडी पड़ गई थी, लेकिन जैसे ही पानी थमा उस मुर्दे के परिजन उसमें फिर से अग्नि प्रज्वलित करके खुद मौसम की मार से बचने के लिए चले गए थे। अब चिता धू धू करके जल रही थी। पंडित जी चिता को देखकर थम गए। कहने लगे, यहां नहीं, यह तो चिता है, यहां से चलो। लेकिन उन दोनों लड़कों को जब चिता की आग की गर्मी महसूस हुई तो वे वहां से नहीं हटे। उनको बुलाने के लिए जब पंडित जी आए तो उनको भी आग के आगे आ जाने से बर्फीली हवा में थर-थर कांपते शरीर को सुकून मिला। तो दो तीन घड़ी वह भी वहीं रुक गए। इस विपत्ति की घड़ी में शरीर की आवश्यकता के सामने उचित अनुचित का ज्ञान धरा का धरा ही रह गया था। अब तीनों ही बाप बेटे चिता की अग्नि से अपने शरीर के गीले कपड़ों को सुखा रहे थे, ताप रहे थे और उन्हें असीम सुख मिल रहा था। और तभी वह घटना घटी जिसकी किसी ने कल्पना भी नहीं की थी। बड़ा बेटा ज्वाल दत्त, जो अत्यंत शरारती था और शरारत करने से कहीं भी किसी भी अवसर से चूकता नहीं था, उसने एक लकड़ी उठाई और उस जलती ही चिता पर मारी। जब तक पंडित ब्रह्मदत्त ने उसे रोका, है है है, यह क्या कर रहे हो, क्या कर रहे हो, तब तक जो होना था वो हो चुका था। लकड़ी सीधे जलते हुए मुर्दे की कपल पर लगी।
चटाक की आवाज आई और मुर्दे की खोपड़ी फूट गई। उसमें से पीला द्रव्य ज्वालदत्त के ऊपर उछलकर आ पड़ा। जोरों से बादलों में गड़गड़ाहट हुई, बहुत जोर से बिजली चमकी। गर्जना के रूप में आकाशवाणी हुई, रे दुष्ट, तूने चिता में जलते हुए शव का अपमान किया है, अब तू उसका दंड भुगत। उस पीले द्रव्य के पड़ते ही ज्वालदत्त एक भयानक दानव के रूप में परिवर्तित हो गया। यह सब इतनी जल्दी हुआ कि पंडित ब्रह्मदत्त कुछ समझ ही नहीं सके और बहुत भयानक दानव अशोक दत्त की तरफ उसे खाने के लिए मुंह फैलाकर दौड़ा। मित्रों, कथा बहुत ही रोचक है, बने रहें Dev Vaani के साथ। कथा को लाइक जरूर करें। अभी अभी दानव बने ज्वाल को अशोक की तरफ झपटते देखकर ब्रह्मदत्त कातर स्वर में क्रंदन कर उठे। देख ज्वाला, यह तेरा छोटा भाई है, रुक जा, याद कर, क्या तुझे इतना भी याद नहीं रहा? इसे छोड़ दे। किंग कर्तव्य विमूढ़ ब्रह्मदत्त अशोक दत्त के सामने आकर ढाल बनकर खड़े हो गए। अशोक की तरफ बढ़ता हुआ दानव रुक गया। उस निरीह वृद्ध का करुण क्रंदन व्यापक होकर दिग दिगंत में छा गया और जैसे सहस्त्र सहस्त्र ध्वनियों में प्रतिध्वनित होकर चतुर्दिशा में गूंज उठा, जो केवल वही निरीह वृद्ध ही सुन सका और उस प्रचंड वेदना का अनुभव कर सका। उस असहनीय वेदना भार को वह सहन नहीं कर सका और एक मूक आह भरकर भूमि पर बैठ गया। ऊपर को हाथ उठाकर वह पुकार उठा, हे प्रभु, यह कैसा दंड दे दिया? क्या मेरे जन्म भर के सत्कर्मों का यही फल है? बालक नादान है, उससे गलती हो गई तो उसका इतना भयंकर दंड। बादलों की तेज गड़गड़ाहट और कड़कती बिजली के बीच उसने आवाज सुनी। कपाल को तोड़कर भंग करने वाला यह कपाल सपोटा है। इसकी नियति में यही लिखा है, जो इसका प्रारब्ध है वह इसको भोगना ही होगा। और वह अवधि पूरी होने के बाद जब वह अपने भाई को देखेगा तब पुनः अपने असली रूप में आ जाएगा। तेज गड़गड़ाहट के साथ फिर बिजली कड़क कर कहीं गिरी और अपने विकट अट्टहास से चारों दिशाओं को कपाता हुआ कपाल सपोटा धम धम करता हुआ उत्तर दिशा में भाग गया। पल भर में ही क्या से क्या हो गया था। ब्रह्मदत्त अब अपने आप को कोस रहे थे कि क्यों उन्होंने चिता के पास आने के लिए सख्ती से मना नहीं किया, क्यों वह खुद भी बच्चों के साथ बच्चा बन गए थे। ब्रह्मदत्त को ऐसा लगा जैसे वह लुट गए हैं और वर्षों से बीमार हैं। उनकी तो बुद्धि जैसे कुंद हो गई थी।
ब्रह्मदत्त और इन सब घटनाओं से हतबुद्धि अशोक पागलों की भांति उसी तरफ देख रहे थे जिस तरफ ज्वाला अथवा कपाल सफोटा भाग गया था। बहुत देर तक यूं ही बैठे रहने के बाद ब्रह्मदत्त और अशोक दोनों ही धीरे धीरे कदमों से अपने घर की तरफ चल दिए। अब उनके एक एक कदम ऐसे पड़ते थे जैसे मन भर का बोझ हो। किसी न किसी तरह से जब वे अपने घर में पहुंचे और दरवाजे पर दस्तक दी तो अंदर से बहुत ही खुश होकर उनकी पत्नी माया निकलकर बाहर आई और दोनों को देखकर उनके पीछे झांकती ही बोली, ज्वाला कहां रह गया? ब्रह्मदत्त ने अपने मन में उमड़ते हुए दुख और रुलाई के वेग को बड़ी कठिनाई से रोकते हुए कहा, वह यजमान के घर ही रुक गए हैं। तीनों अंदर पहुंचे। अशोक ने जब उन्हें पूरा वृत्तांत सुनाया तो मूर्छित हो गई और होश में आते ही हाय मेरा ज्वाला, हाय मेरा ज्वाल कहते हुए विलाप करने लगी। इसके बाद कई वर्ष बीत गए। इतने वर्ष भी कैसे बीते थे यह तो पंडित ब्रह्मदत्त ही जानते थे, क्योंकि ज्वाला के जाने के बाद ना तो उनके घर में कोई खुशी रह गई थी, ना ही कोई उमंग। बस दिन किसी ना किसी प्रकार बीत रहे थे और इसी तरह अपने भाई ज्वाला के साथ दिन रात हुड़दंग मचाने वाला, शरारतें करने वाला अशोक अब बहुत ही गंभीर रहने लगा था। उसको कोई हंसते हुए नहीं देखता था। ब्रह्मदत्त के घर से तो हंसी खुशी के दिन ज्वाला के साथ ही चले गए थे। अशोक अब एक गंभीर, सुंदर, सुदर्शन युवक था। अपने मधुर स्वभाव और संभाषण से वह सामने वाले का ध्यान सहज ही आकर्षित कर लेता था। अपने साथियों के साथ उसने तलवारबाजी, मल्ल युद्ध में विशेष दक्षता हासिल कर ली थी। अब वह अपने लिए कोई नौकरी ढूंढ रहा था। उससे जब एक व्यक्ति ने कहा, अपने राज्य के राजा चंद्रकेतु के पास जाओ तो अवश्य ही तुम्हें कोई नौकरी देंगे। अशोक ने ब्रह्मदत्त से अनुमति लेकर अपने घर से प्रस्थान किया और कई दिनों की यात्रा के उपरांत वह राजा चंद्रकेतु के दरबार में जा पहुंचा। पहरेदारों ने उसे ले जाकर राजा सम्मुख प्रस्तुत किया। राजा ने उसके सुंदर रूप से प्रभावित होकर पूछा, कहो क्या बात है, तुम मुझसे क्यों मिलना चाहते हो और कहां से आए हो? अशोक ने उत्तर दिया, महाराज, मैं बहुत ही दूर से एक गांव से आया हूं। मैं पंडित ब्रह्मदत्त का बेटा हूं और नौकरी की तलाश में हूं। राजा ने कहा, ओह विप्र हो, अब तुम्हारे योग्य कौन सा काम हो सकता है? क्या पूजा पाठ वाला?
नहीं महाराज, मैंने तलवारबाजी और मल्लयुद्ध में दक्षता हासिल की है और उसी के अनुसार आप मुझे नौकरी दीजिए। राजा ने आश्चर्य से कहा, अच्छा ठीक है, हम तुम्हारी परीक्षा लेकर देखेंगे, तभी हम तुम्हारे बारे में कोई निर्णय करेंगे। ऐसा कहकर राजा ने नौकर को बुलाकर हुक्म दिया और कहा, इस युवक के ठहरने का इंतजाम करो और इसकी अच्छी तरह से खातिरदारी करो। दूसरे दिन जब उसकी परीक्षा ली गई तो मल्ल युद्ध में उसने सबको परास्त कर दिया। राजा की पहली परीक्षा में वह पास हुआ। अब तलवारबाजी की परीक्षा की बारी थी। तलवारबाजी के पैंतरों को दिखाकर उसने सबका दिल जीत लिया। राजा उसके इस कला कौशल से बहुत ही प्रसन्न हो गए। उन्होंने बड़ी ही प्रसन्नता से कहा, मैं बहुत दिनों से ऐसे ही व्यक्ति की तलाश में था जो इन कलाओं में निपुण हो। मैं अपने अंगरक्षक की तलाश कर रहा था, मेरी तलाश आज पूरी हुई। मैं तुमको अपना अंगरक्षक नियुक्त करता हूं। बताओ तुम कितना वेतन लोगे? अशोक ने कहा, महाराज क्यों शर्मिंदा करते हैं, आप जो भी देंगे मैं वही ले लूंगा। नहीं, तुमको बताना ही होगा, क्योंकि यह मेरा उसूल है कि मैं मुंह मांगा वेतन देता हूं। महाराज, मैं एक हजार स्वर्ण मुद्राएं रोज लूंगा। राजा ने कहा, ऐसी कौन सी खास बात है जो इतनी ज्यादा धनराशि मांग रहे हो? अशोक बोला, महाराज, वक्त आने पर पता चल जाएगा। मैं हर काम करके दिखाऊंगा और अब मैं अपने माँ बाप को भी यहां लाने की अनुमति चाहता हूं। राजा उसके माँ बाप के प्रति सेवा भाव से बहुत ही प्रसन्न हुए और उन्होंने कहा, ठीक है, जाओ। राजा ने अपने इस नवनियुक्त अंगरक्षक के लिए एक सुंदर सा भवन रहने के लिए दिया। अशोक दत्त गांव जाकर अपने माँ बाप को भी वहां ले आया और बड़ी ही लगन व ईमानदारी से अपना कर्तव्य पालन करने लगा। बसंत ऋतु का आगमन था। चारों तरफ इंद्रधनुषी फूलों की छटा छाई हुई थी। कोयल अपनी सुरीली तान से समा बांध रही थी। राजकुमारी लेखा अपनी सखियों के साथ उपवन में सैर कर रही थी। इन दिनों उपवन की छटा निराली ही थी। भांति भांति के सुंदर फूल खिले हुए थे। उपवन के बीच में सफेद संगमरमर की छतरी बनी थी। फूलों की क्यारियों से थोड़ी थोड़ी दूर पर सफेद संगमरमर की मूर्तियां बनी हुई थी।
सबसे सुंदर तो उपवन का फुव्वारा था। फव्वारे के बीचों बीच सफेद संगमरमर की चारों दिशाओं की ओर मुख किए खड़ी चार अप्सराओं की मूर्तियां थी। उनके हाथों में घड़े थे जिससे जल की धाराएं फूटकर फव्वारे में गिरती थी। लेखा ने बड़े ही अनमने ढंग से अपनी सखियों से कहा, आज माली नहीं आया और मेरे वो कमल के फूल भी नहीं आ पाए जिससे मैं अपनी माला बनाती। और एक दासी को बुलाकर कहा, जाओ देख कर आओ, माली क्यों नहीं आया। दासी जाने को तत्पर हुई, तभी वापस आकर बोली, राजकुमारी जी महाराज पधार रहे हैं। ओह, कहकर राजकुमारी लेखा खड़ी हो गई। महाराज चंद्रकेतु अपने अंगरक्षक अशोक के साथ आए और लेखा ने जैसे ही अशोक को देखा तो ठगी सी खड़ी रह गई। हर श्रृंगार पर बैठी कोयल ने शोर मचा दिया और फुर्र से उड़ गई। उसके उड़ने से जो डाली हिली तो हर श्रृंगार के पेड़ के नीचे खड़ी लेखा पर फूलों की वर्षा होने लगी। ठीक उसी क्षण अशोक की दृष्टि जब लेखा पर पड़ी, लेखा ने भी अपनी दृष्टि अशोक की तरफ घुमाई। धृष्ट अनंग ने अपना तीर छोड़ दिया। निशाना अचूक था, दोनों ही घायल हुए थे। अशोक की उस दृष्टि से लेखा मंत्रमुग्ध हो गई। अशोक ने निर्बाध रूप से लेखा के हृदय पर कब्जा कर लिया। उसने अशोक को सदा के लिए अपना मान लिया। लेखा की उन नजरों ने अशोक के मन को पूरी तरह से अपने वश में कर लिया था। लेखा की वह दृष्टि अशोक के दिल में सदा के लिए अंकित होकर रह गई। उसने तत्क्षण अपना हृदय उस सर्वांग विश्व सुंदरी को समर्पित कर दिया। उनका दोष भी नहीं था। रूप की बहार दोनों तरफ थी, उम्र भी ऐसी ही थी, समय भी ऐसा था, नजारा भी अजब था। उस सुरमय जगत में जो मत छाया हुआ था, उसके नशे में दोनों का ही हृदय अपने बस में नहीं था। फिर अगले ही क्षण दोनों ने अपने को नियंत्रित किया। इन दो पलों में कितना कुछ हो गया, किसने किससे क्या कहा किसी को भी मालूम नहीं हुआ, सिवाय दो दिलों के संदेश एक दूसरे तक पहुंचाते दो नयनों के। लेखा महाराज को प्रणाम करके बोली, देखिए ना पिताजी, माली वह कमल ही लेकर नहीं आया। बताओ भला मैं अपनी माला कैसे बनाऊंगी? इसलिए तो मैं दासी को भेज रही थी कि माली को बुला लूं। राजा जानते थे कि कमल के फूलों में लेखा की जान बसती है। वह दीवानगी की हद तक उन फूलों को पसंद करती थी। वह मुस्कुराते हुए बोले, बेटी, कोई समस्या ही रही होगी तभी तो वह नहीं आ पाया। लेखा रूठते हुए बोली, मगर पिताजी, फूल। अपनी लाडली बेटी की इस छोटी सी जिद को महाराज नकार नहीं सके और उन्होंने मुस्कुराते हुए अशोक से कहा, अशोक, तुम लेखा के लिए कमल के फूल ले आओ। ये फूल शाही तालाब से लेकर आना, यह दासी जाकर तुम्हें बता देगी। वह तालाब इन फूलों के लिए ही है। लेखा ने ठंडी आह भरी, काश वे वाले फूल भी मुझे मिल पाते, कभी जो मैंने शहर पर जाते समय देखे थे। महाराज बोले, उन फूलों के बारे में मत सोचो लेखा, ऐसी खुशी और श्रृंगार का भी क्या मतलब है जो किसी की जान जोखिम में डालनी पड़े। अशोक ने पूछा, माफी चाहता हूं महाराज, जो बीच में बोल रहा हूं। कौन से फूलों की बात हो रही है? जंगल में एक तालाब है, सुना जाता है कि उसकी रखवाली कोई बलाक नामक दानव करता है। उसमें कमल के फूल अद्भुत होते हैं। वही एक बार लेखा ने देखे थे। यह उसी की बात कर रही है। जी महाराज, मैं इजाजत चाहता हूं। ऐसा कहकर अशोक वहां से चला गया। वह नगर के बाहर जिस शाही तालाब की बात की जा रही थी वहां पर आया। उसने देखा कि बहुत अच्छे अच्छे कमल के फूल खिले हुए थे। फिर उसका मन उस तालाब की तरफ दौड़ गया जो निषिद्ध था। यह मानवीय प्रकृति ही होती है कि जहां पर मना किया जाए वहीं पर मन दौड़ता है, क्योंकि वर्जित फल हमेशा मीठा होता है। उसने अपना घोड़ा उसी जंगल के तालाब की तरफ दौड़ा दिया जिसकी दानव रखवाली करता था। शीघ्र ही वह घने जंगल में पहुंच गया और उसने उस तालाब को खोज निकाला। वास्तव में ही उसमें बहुत ही सुंदर फूल खिले हुए थे जिनकी सुंदरता अद्वितीय थी। वह कमल के फूल निकालने के लिए जैसे ही घुसने को तत्पर हुआ, वैसे एक कड़कदार आवाज गूंज उठी, ठहरो, तुम्हारी हिम्मत कैसे है तालाब के पास आने की? अशोक ने देखा कि सामने एक विशाल काय दानव खड़ा हुआ था। अशोक ने कहा, मुझे थोड़े से फूल चाहिए। दानव क्रोधित होकर बोला, इन फूलों को छूने की हिम्मत मत करना, यह मेरे तालाब के फूल हैं। कोई मनुष्य इन्हें छू भी नहीं सकता। ये फूल मेरे सिवा कोई नहीं ले सकता है। अशोक को लेखा की याद आई जो इन फूलों के लिए आह भर रही थी। वह बड़े ही जोश से बोला, मैं लेकर जाऊंगा। अपनी आंखें लाल लाल करता हुआ दानव बोला, अगर तुमने इनको छूने की कोशिश की तो देखना। अशोक ने चुनौती को स्वीकार किया और वह कमल तोड़ने के लिए बढ़ा। दानव ने यह धृष्टता देखी तो वह क्रोधित हो उठा और अब दोनों में घमासान युद्ध शुरू हो गया।
बहुत देर की लड़ाई के बाद दानव अशोक से हार गया। वह अशोक से बहुत ही प्रसन्न होकर बोला, अभी तक मनुष्यों में ऐसा कोई नहीं मिला जो मुझे हरा सके। मैं चाहता तो मायावी शक्तियों का भी इस्तेमाल कर सकता था, लेकिन मैंने इसलिए नहीं किया कि मैं ऐसा ही कोई वीर ढूंढ रहा था जो मुझे परास्त कर सके। जिसने मुझे परास्त कर दिया, समझो वह इस धरती पर बहुत ही बड़ा वीर है। तुम खुशी से इन कमलों को ले जा सकते हो। ऐसा कहकर उसने स्वयं ही ढेर सारे फूल उसे निकाल कर दिए। जब उसको फूल ले जाने के कारण का पता चला तो उसने कहा, तुम इन फूलों को रोज ले जा सकते हो। अशोक उन फूलों को लेकर वापस आया। महाराज चंद्रकेतु के पास आकर उसने फूलों को दिखाया तो वह बहुत ही आश्चर्य में पड़ गए और बोले, ये फूल तुम्हें कैसे प्राप्त हुए? उनके आश्चर्य की कोई सीमा नहीं थी। अशोक सिर झुकाकर बोला, महाराज, राजकुमारी ने जब इच्छा प्रकट की कि मुझे यह फूल अच्छे लगते हैं तो इस सेवक से नहीं रहा गया। महाराज ने कहा, वह तो ठीक है, लेकिन तुमने अपनी जान जोखिम में क्यों डाली? बड़े ही संकोच से अशोक धीमे स्वर में बोला, महाराज, आप लोगों को प्रसन्न करने के लिए अगर मेरे प्राण भी चले जाएं तो इससे बढ़कर मेरे लिए खुशी की क्या बात है। राजा चंद्रकेतु उसकी इस भावना को सुनकर बहुत ही प्रसन्न हो गए और उन्होंने कहा, तुम्हारी इस बात ने मेरे मन को प्रसन्न कर दिया है, तुमने हमारा दिल जीत लिया है। जाओ, फूल राजकुमारी लेखा को दे आओ। मैं आश्चर्य से उसने पूछा, हाँ हाँ तुम, मैं कह रहा हूं कि तुम जाओ और लेखा को फूल दे आओ। अशोक उन फूलों को लेकर राजकुमारी लेखा के पास गया। अपने भवन में अपनी सखियों के साथ बैठी हुई वह फूलों का इंतजार कर रही थी। उसने अशोक के हाथ में जैसे ही वे फूल देखे तो वह खुशी से उछल पड़ी और आश्चर्य भरी आवाज में कहा, मैं इन फूलों के बारे में सोचती थी, लेकिन दोबारा देखने को भी नहीं मिले थे, और तुम इन्हें लेकर आए हो, भला कैसे? खुशी से दमकते चेहरे से उसने प्रश्नवाचक दृष्टि से अशोक को देखा। फिर एक बार नजर टकराई। अशोक ने अपनी नजर झुका ली और बोला, अब आपको यह फूल रोज मिल जाएंगे। रोज मिल जाएंगे? कैसे? वह दानव? अशोक ने मुस्कुराकर कहा, उस दानव को मैंने लड़कर हरा दिया है, अब आपको यह फूल मिल जाया करेंगे। तुम दानव से लड़कर इन फूलों को लाए हो? जी राजकुमारी जी, आपने इच्छा जाहिर की थी तो फिर मैं रह नहीं सका। मान लो अगर दानव तुम्हें लड़ाई में हराकर मार डालता तो?
तो मुझे इस बात की खुशी होती कि आपकी खातिर मेरे प्राण गए हैं। अब मैं अनुमति चाहता हूं। ऐसा कहकर वहां से वह वापस चला गया। जाते जाते एक बार फिर वह लेखा के हृदय पर वार कर गया था। अशोक की सुंदरता पर वह पहले से ही रिझी हुई थी। अब उसकी वीरता ने उसके हृदय को वश में कर लिया। अब लेखा बैठे बैठे सोच रही थी कि क्या कह रहा था वह, कि मेरी खातिर अगर उसके प्राण भी चले जाए तो उसे खुशी होगी। इसका क्या मतलब हुआ? उसके दिल ने आवाज दी, लेखा वह तुमसे बहुत प्रेम करता है। और इस बात को सोचकर लेखा स्वयं ही शर्मा गई। रात बहुत गहरा गई थी। धीरे धीरे चांद अपना सफर पूरा कर रहा था। राजा चंद्रकेतु के शयन कक्ष के बाहर पहरा देता हुआ अशोक लेखा के बारे में सोच रहा था। उसके मन में विचारों का भयंकर तूफान चल रहा था। उसके हृदय पर लेखा विराजमान थी। प्रथम दृष्टि की लेखा की वह मोहिनी मूरत क्या कभी वह भूल सकता है? नहीं, कभी नहीं। उसके मन में आवाज उठी। वह मन ही मन प्रतिज्ञा कर उठा कि लेखा, तुम्हारे सिवा तो मैं कभी किसी को देखूंगा भी नहीं। मेरा अब जो भी यह जीवन है वह बस तुम्हारे लिए ही है। तुम्हारी खुशी के लिए अब मैं शेष जीवन जीऊंगा। तभी उसके विवेक ने उसे सावधान किया, यह क्या सोच रहा है तू? जिसने तुम्हें सहारा दिया तो उसी के साथ विश्वासघात करने जा रहा है। अशोक विचारों के भंवर में फंसा हुआ था। कभी वह अपने हृदय की बात सुनता तो कभी विवेक की। विवेक पुकार पुकार कर कह रहा था, तो चाहे जितने तर्क दे ले, लेकिन यह विश्वासघात है। अगर तेरा अपने हृदय पर जोर नहीं है और मानता है कि यह तेरे वश में नहीं है कि तुझे उससे प्रेम हो गया है, तो हो जाने दे प्रेम को। मन को अपने नियंत्रण में रख और अपना कर्तव्य पालन कर। स्वामी भक्ति विश्वास सर्वोपरि है। फैसला हो गया था, प्रेम है तो रहेगा, लेकिन वह विश्वासघात और धोखा कभी नहीं करेगा, अपने प्रेम को कलंकित नहीं होने देगा। अब अशोक मानसिक उलझन से बाहर आ चुका था। उसने मन ही मन फैसला कर लिया कि अगर मेरा लेखा से प्रेम सच्चा होगा और यह ईश्वर को मंजूर होगा तो वह मुझे अवश्य ही मिलेगा, लेकिन मैं अपने कर्तव्य पथ से विचलित नहीं रहूंगा और विश्वासघात नहीं करूंगा। अब उसके चेहरे पर कोई भी दुश्चिंता नहीं थी। आधी रात से ज्यादा बीत चुकी थी। चारों तरफ सन्नाटा छाया हुआ था। अचानक कहीं से किसी स्त्री के रोने की आवाज आई। आवाज इतनी दर्द भरी और जोर की थी कि अपने शयन कक्ष में सोए हुए महाराज चंद्रकेतु की नींद खुल गई और उन्होंने कहा, अशोक, यह कैसी आवाज है? इतनी रात गए यह कौन रो रहा है?
क्या तुम्हें यह रोने की आवाज सुनाई देती है? जी महाराज, मैं भी सुन रहा हूं, यह किसी स्त्री के रोने की आवाज है, लेकिन इस समय यह स्त्री यहां कर क्या रही है और क्यों रो रही है? अशोक ने सजग होकर चौकन्नी दृष्टि से चारों तरफ देखते हुए कहा, महाराज, यहां तो कोई नहीं है, यह तो कहीं बाहर से आवाज आ रही है। मित्रों, कथा बहुत ही सुंदर है। Dev Vaani चैनल के साथ बने रहें, सब्सक्राइब करके जरूर रखें, लाइक जरूर करें कथाओं को। मित्रों, अशोक ने तलवार हाथ में ली और चौकन्नी दृष्टि से बहुत ही फुर्ती से महल में चारों तरफ चक्कर लगा डाला, लेकिन वहां किसी की भी परछाई नहीं मिली। वह महाराज से बोला, महाराज सावधान रहिएगा, सारा महल मैंने छान मारा है, लेकिन यहां कोई नहीं है। अब मैं बाहर देखने जा रहा हूं। महाराज चंद्रकेतु सजग होकर बैठ गए। अशोक तीर की तरह बाहर निकल गया। बाहर इतना सन्नाटा छाया हुआ था जैसे किसी भयानक और रहस्यमयी नाटक रचने की भूमिका बनाई जा रही हो। सन्नाटे को चीरती कभी झींगुरों की तेज झनझन से वातावरण झंकृत हो उठता था, तो कहीं बीच बीच में सियारों की हुआ हुआ से डरावना लगने लगता था। अमावस्या की काली अंधेरी रात थी, हाथ को हाथ सुझाई नहीं देता था। वह आवाज की दृष्टि में निडर होकर बढ़ता गया। ज्यों ज्यों वह आगे बढ़ता गया, तेज आवाज और स्पष्ट होती गई। शीघ्र वह उस जगह पर पहुंच गया जहां से आवाज आ रही थी। तलवार की मूठ में जगमगाते नगों की रोशनी में उसने देखा कि एक पेड़ के नीचे एक स्त्री बैठी हुई रो रही है और पेड़ की डाली से एक व्यक्ति लटका हुआ है। ऐसा लग रहा है जैसे उसे फांसी दी गई है। अशोक को देखते ही स्त्री जोर जोर से रोने लगी। देखने से स्त्री किसी अच्छे घर की महिला मालूम पड़ती थी, क्योंकि वह बहुत ही अच्छे कपड़ों और आभूषणों से सुसज्जित थी और अत्यंत रूपवती थी। उसने अशोक को देखकर कहा, मेरी मदद कीजिए। अशोक ने उससे पूछा, तुम कौन हो? इतनी रात को यहां क्या कर रही हो? वह अशोक को कातर दृष्टि से देखते हुए बहुत ही करुण स्वर में रोने लगी और कहा, मैं एक भले घर की बहू हूं, या मेरे पति हैं, इन्हें फांसी दी गई है, ये अभी जीवित हैं और मैं इन्हें अंतिम समय में पानी पिलाना चाहती हूं। अभी इनकी मृत्यु नहीं हुई है। ऐसा कहकर वह और भी विलाप करने लगी। यह बात सुनकर अशोक को बहुत दया आई। उसने कहा, पानी पिला दीजिए।
फिर बात क्या है, समस्या क्या है? पानी का कटोरा हाथ में लिए हुए उसने दिखाया और बड़े ही दयनीय भाव से बोली, लेकिन मैं इनके मुख तक पहुंच नहीं पा रही हूं। मैं इन्हें पानी कैसे पिलाऊं? हाय, मैं कैसी अभागिन हूं कि अपने पति को अंत समय में पानी भी नहीं पिला सकती। मैं कितनी असहाय हूं। इसी बात को स्मरण करके मुझे रोना आता है। वह फिर से रोने लगी। अशोक ने कहा, फिर क्या हो सकता है, आप कैसे पानी पिला सकती हैं? एक उपाय है। उसने चुप होकर उपाय सुझाया। अशोक ने पूछा, क्या अगर आप झुक जाओ तो मैं आपकी पीठ पर चढ़कर इन्हें पिला दूं? एक पल को अशोक ने सोचा कि मानवता से बढ़कर कोई धर्म नहीं है और मरते हुए इंसान को पानी पिलाना तो बहुत ही बड़ा पुण्य और मानवीय कृत्य है। अगर यह प्यासा ही मर गया तो बहुत ही बड़ा पाप पड़ेगा। मुझे इस कार्य में इसे सहायता देनी चाहिए। ऐसा सोचकर वह बैठ गया और झुककर बोला, आप मेरे पीठ पर चढ़कर जाइए और इनको पानी पिला दीजिए। वह स्त्री बहुत प्रसन्न हो गई और गदगद होकर बोली, भगवान आपको इसका फल देगा। आप बहुत ही अच्छे इंसान हैं और बहुत ही धर्मात्मा हैं। सैकड़ों आशीर्वाद देती हुई वह अशोक की पीठ पर चढ़ गई। कुछ क्षणों के उपरांत अशोक के ऊपर कुछ तरल बूंदें गिरी। उसने सोचा, पानी पिला रही है, शायद पानी गिरा है। लेकिन यह क्या? उसने देखा यह तो खून की बूंदें हैं, ऊपर से खून टपक रहा था। तब वह बुरी तरह से चौंक पड़ा। उसने ऊपर की तरफ देखा तो वह हैरान रह गया। एक पल को तो उसने आंखें बंद कर ली। उसने ऐसा दृश्य देखने की कभी कल्पना भी नहीं की थी। यह देखकर उसका दिमाग घूम गया कि जो स्त्री अभी करुण स्वर में रो रही थी और जिसको बता रही थी कि यह मेरा पति है, उसे पानी पिलाना है, वह उसी को काट काट कर खा रही थी और उसी से खून टपक टपक कर उसके ऊपर गिर रहा था। यह विभत्स नजारा देखकर अशोक झट से तीर की तरह उठा और उसने अपनी तलवार निकाल ली। लेकिन वह स्त्री अशोक से भी ज्यादा फुर्तीली और चालाक निकली। वह ऊपर को उड़ी। ऐसा अनपेक्षित और अप्रत्याशित दृश्य अशोक की कल्पना से परे था। वह ऊपर को उड़ी जा रही थी। अशोक को और कुछ तो समझ में नहीं आया। उसने उसका पैर पकड़ लिया, पर थोड़ा विलंब हो चुका था। पैर पकड़कर खींचने से वह तो छूटकर उड़ गई, पर पैर से फिसलकर उसकी मंजीर।
घुंघरू वाली, बजने वाली भारी पायल मित्रों, अशोक के हाथ में आ गई। वह स्त्री आकाश में विलीन हो गई। अशोक उस मंजीर को लेकर वापस महल में आया। महाराज चंद्रकेतु ने उत्सुकता से पूछा, अशोक, पता चला कि वह स्त्री कौन थी? अशोक ने हंसते हुए कहा, महाराज, वह तो मुझे चकमा दे गई। उसने तो मुझको ही मूर्ख बना दिया। वह कैसे? महाराज ने आश्चर्य से पूछा। बड़े आश्चर्य की बात है महाराज। अशोक बहुत ही उत्तेजित होकर बता रहा था। जो स्त्री रो रही थी, उसने कहा कि मेरे पति ने फांसी लगा ली है, मैं उस तक पहुंच नहीं पा रही हूं। मुझे अपनी पीठ पर चढ़कर इन्हें पानी पिला लेने दो। तो मैं मान गया। मैंने देखा, पानी पिलाने के बहाने मेरी पीठ पर चढ़कर वह लाश को खा रही थी। जैसे ही मैंने देखा तो वह उड़ गई। मैंने उसे पकड़ना चाहा तो उसकी यह मंजीर यानी भारी पायल मेरे हाथ में आ गई। ओह, तब तो तुम बड़ी मुसीबत में फंस गए थे। जी हाँ महाराज, लेकिन मैं बचकर आ गया। यह देखिए, यह उसकी मंजीर है। अशोक ने मंजीर महाराज को देते हुए कहा। महाराज ने वह मंजीर अपने हाथ में लेकर उलट पलट कर देखी। बहुमूल्य नगों और हीरों से जड़ी उस अद्भुत मंजीर से आभा फूट रही थी। ऐसी अद्भुत सुंदर बनावट की मंजीर महाराज ने तो आज तक नहीं देखी थी। अशोक पुनः पहरा देने लगा और महाराज ने वह शेष समय सोच विचार में बिता दिया। सुबह हो गई थी। महाराज ने वह मंजीर रानी को दिखाई। रानी को वह मंजीर इतनी अच्छी लगी कि उन्होंने कहा, महाराज, इस मंजीर को मैं पहनूंगी। कृपया आप इसमें की दूसरी मंजीर भी सुनार को बुलवा कर मंगवा दें। राजा ने अपने राज्य के जितने भी अच्छे से अच्छे सुनार थे उनको बुलवाया और उनको मंजीर दिखाई। सुनारों ने मंजीर को बड़े ध्यान पूर्वक उलट पलट कर देखा और हैरानी से बोले, महाराज, आपको यह मंजीर कहां से मिली? क्यों, ऐसा क्या है इस मंजीर में जो तुम ऐसी बात पूछ रहे हो? महाराज ने आश्चर्य से पूछा। इसलिए महाराज कि ऐसी मंजीर मेरे पास नहीं है। मेरे पास क्या यह किसी भी सुनार के पास नहीं मिलेगी। आप कहीं भी देख लो, इस धरती पर नहीं मिलेगी, क्योंकि यह इस धरती की है ही नहीं। यह तो किसी देवलोक की अथवा दानवलोक की मालूम पड़ती है। इसलिए हम सब लोग ऐसे ही दूसरी मंजीर बनाने में असमर्थ हैं।
हम इसकी जोड़ी वाली दूसरी मंजीर नहीं बना सकते। इतना कहकर उन सबने विदा ली। महारानी को बड़ी ही निराशा हुई। उन्होंने कहा, यह तो कुछ भी बात नहीं हुई, यह मंजीर तो हमारे मन में बस गई है। काश कि इसकी दूसरी जोड़ी वाली मंजीर भी मिलती। आप यह लाए कहां से? महाराज ने कहा, यह तो मुझे अशोक ने लाकर दी है। अशोक का नाम सुनकर महारानी बोली, वही तो लेखा के लिए कमल के फूल लाया था। वह बहुत ही बहादुर और साहसी है। आप उसी से कहिए ना कि इसकी दूसरी जोड़ी मंजीर की लाकर दे। महारानी जी, आप भी गजब करती हैं। वह बेचारा दूसरी मंजीर कहां से लाकर देगा? वह तो पता नहीं डाकिनी थी, भूतनी थी या कौन थी। यह तो अनायास उसके हाथ में लग गई। खैर, मैं कहकर देख लूंगा। ऐसा कहकर फिर उन्होंने दरबार के लिए प्रस्थान किया। महाराज ने अशोक से कहा, अशोक, इस मंजीर की दूसरी मंजीर भी लाकर तुम्हें जोड़ी मिलानी है, ला सकोगे? जो आज्ञा महाराज की। ऐसा कहकर अशोक ने वह मंजीर अपने हाथ में ले ली। घूम फिर कर वह मंजीर अब फिर अशोक के हाथ में आ गई थी, क्योंकि उसे अब जोड़ी मिलानी थी। अशोक उस मंजीर को लेकर घर आया और वह मंजीर उसने अपने पिता ब्रह्मदत्त को दिखाई। आखिरकार उन्होंने बहुत दुनिया देखी थी और पूरा जीवन व्यतीत हो चुका था। अशोक ने सोचा शायद उनको इस बारे में कोई जानकारी हो सकती है या उनसे पूछकर कोई ना कोई हल निकाला जा सकता है। कुछ ना कुछ सूत्र हाथ जरूर लगेगा। ब्रह्मदत्त ने उस मंजीर को बड़े ही ध्यान पूर्वक देखकर कहा, बेटा, यह मंजीर इस धरती पर की तो नहीं है। यह निश्चय ही देवलोक अथवा दानवों के देश की है और देव किसी लाश को काट काट कर नहीं खाएंगे, तो निश्चय ही यह जान लो कि यह दानवों का ही काम है और उन्हीं में से कोई थी जो आई थी और यह मंजीर उसी की ही है। ऐसा करो कि अमावस्या के दिन का इंतजार करो। जैसे ही अमावस्या आए तुम उसी जगह नरमांस लेकर जाना और पुकारना, नरमांस चाहिए, नरमांस चाहिए। दानवों को नरमांस आकर्षित करता है। अशोक चिंता में रहने लगा। उसने और भी तरीकों से पता लगाने की कोशिश की, लेकिन उसे इस बारे में कुछ भी पता नहीं चला। अब ब्रह्मदत्त का जो बताया हुआ रास्ता था उसको अपनाने के सिवाय उसके पास कोई और चारा नहीं था। उसके पिता की बताई हुई युक्ति उसकी समझ में आई और वह अमावस्या की रात का इंतजार करने लगा। जैसे ही अगली अमावस्या की रात्रि आई, उसने सबसे पहले एक मुर्दे को ढूंढा, फिर रात्रि का इंतजार करने लगा। धीरे धीरे रात गहरी होती गई और जब आधी रात हो गई तब उसने मुर्दे को कंधे पर लादा और उसी पेड़ की तरफ निकल पड़ा। वहां से लेकर वह जंगल के रास्ते तक चहलकदमी करने लगा और साथ ही साथ आवाज भी लगाने लगा, नरमांस चाहिए किसी को, नरमांस चाहिए किसी को, अगर किसी को चाहिए तो मुझे बताए। वह बहुत ही घने अंधेरे स्थान पर पहुंचा था कि तभी ठीक उसके पीछे छम छम और खिलखिलाहट की आवाज सुनाई दी। उसने चौंक कर और एकदम मुड़कर देखा कि वही वाली स्त्री उसके सामने खड़ी थी। उसने कहा, मुझे नरमांस चाहिए। उसी अपने अभिष्ट को सम्मुख देखकर अशोक की आंखें खुशी से चमक उठी। यह तो वह चाहता था। कितने दिनों से वह उसी की राह देख रहा था। उसने उस स्त्री से कहा, ठीक है, यह नरमांस तो तुम्हें आज आखिरकार वह मौका आ ही गया। उसने उस स्त्री से कहा, ठीक है, यह नरमांस तो तुम्हें मिलेगा, लेकिन इसके बदले में तुम्हें कुछ देना होगा। क्या? उस स्त्री की आवाज में अधीरता छलक रही थी। बोला ना जल्दी से, क्या देना होगा? मंजीर। तुम्हें इसके बदले में मुझको मंजीर देनी पड़ेगी। उसने एक पल की भी देरी नहीं की। शीघ्रता से उसने अपने दोनों पैरों की मंजीर निकालकर अशोक को थमा दी। मुर्दे को लगभग झपटने वाले अंदाज में बोली, लो लो यह मंजीर और यह मुझे मुर्दा जल्दी से लाओ। अशोक ने देखा कि यह वाली मंजीर भी उसी मंजीर की तरह बेजोड़, अद्भुत और सुंदर थी, लेकिन उसने मुर्दे को पीछे हटाते हुए कहा, नहीं, मुझे यह मंजीर नहीं चाहिए। अशोक ने शुद्ध सौदेबाजी की बात करते हुए कहा, लेकिन उस दिन मैंने तुम्हारी मदद की थी। स्त्री और जोर से हंसकर बोली, तुम बहुत ही चतुर हो, तुमसे चतुराई में जीतना मुश्किल है। हाँ, तुमने मदद की थी, यह तो उसके बदले में हो गई थी, और अब यह दोनों मंजीरें ले लो जो मेरे पास हैं। अशोक ने कहा, नहीं, मुझे तो इसी के साथ वाली दूसरी मंजीर चाहिए जिससे इसकी जोड़ी बन जाए। इसी मंजीर के साथ वाली दूसरी मंजीर चाहिए तो वह मेरे पास यहां तो नहीं है। एक पल को अशोक ने सोचा कि महाराज को मैं सूचित कर आऊं। फिर उसने सोचा, इतनी देर तक तो यह यहां से गायब हो जाएगी और मैं फिर रह जाऊंगा। जब महाराज ने मुझे इस काम के लिए लगा ही रखा है और इसके लिए मुझे छुट्टी भी दी है, तो फिर क्या पूछना।
उन्होंने जब कह ही दिया है कि तुम्हें मंजीर लेकर ही आनी है तो फिर क्या पूछना और क्या कहना। उसने तत्काल उस स्त्री से कहा, मैं तुम्हारे साथ तुम्हारे देश चलूंगा, मुझे हर हालत में यह मंजीर चाहिए। वह स्त्री व्यग्रता से उस मुर्दे को झपटते हुए बोली, ठीक है ठीक है, लाओ अब यह मुर्दा मुझे दे दो। उसने लाश को झपट लिया, उसे खा पीकर आराम से डकार लेकर बोली, चलो अब तुम मेरे साथ चलो। उसने अशोक का हाथ पकड़ा और आसमान की तरफ उड़ चली। अशोक आश्चर्य के सागर में गोते लगाता हुआ बहुत ही शीघ्र ऐसे देश में पहुंचा जो उसकी कल्पना से परे था। अशोक आंखें फाड़ फाड़ कर उस दानवों के देश को देख रहा था, ऐसा अद्भुत और सुंदर देश जिसकी उसने कल्पना भी नहीं की थी। वह तो दानवों के देश के बारे में कल्पना करता था कि उनके निवास बहुत ही भयानक होते होंगे, अंधेरी गुफाओं के समान। लेकिन यहां तो उल्टा नजारा था। संगमरमर के मणि माणिक से जड़े हुए सुंदर नक्काशीदार ऊंचे ऊंचे तोरण द्वार वाले सुंदर भवनों की ऐसी अद्भुत छटा और सौंदर्य बिखरा हुआ था जिसके बारे में उसने कभी सोचा भी नहीं था, जो उसे देखने को मिल रहा था। सुंदर सुंदर पथ और एक से बढ़कर एक सुरमय उपवन जिसमें सरोवर थे और उन सरोवरों के अति स्वच्छ जल में तैरते सफेद हंसों की कतारें और सुंदर कमल के फूल थे जो उसने धरती पर कभी नहीं देखे थे। बड़े बड़े सरोवर थे जिनमें जलपरियों की तरह तैरती बालाएं थी। उसने आंखें मली, यह देवलोक है कि दानव लोक है? अगर दानव लोक है तो ऐसा सुंदर तो नहीं होना चाहिए। धूम्र रेखाओं और रुई के फाहों की तरह उड़ते बादल, उनके बीच में पर्वतों की चोटियां, कौन सा ऐसा दृश्य था जो मन को खींच लेने के लिए वहां उपस्थित नहीं था। लेकिन एक हल्की सी धुंध में लिपटा हुआ रहस्यमयी सा संसार लग रहा था। वह स्त्री उसको साथ लिए हुए एक विशाल भवन के सामने जाकर रुकी और वहां खड़े हुए दरबान से उसने कहा, महामहिम को सूचित कर दो कि मैं उसको लेकर आ गई हूं। अब चौंकने की बारी अशोक की थी। उसको लेकर आ गई हूं, इसका क्या मतलब? अशोक ने आश्चर्य से पूछा। वह स्त्री हंसी और बोली, तुम क्या सोचते हो कि मैं वहां नरमांस खाने के लिए गई थी? अरे वहां जाकर देखना, तुम्हारा मुर्दा वहीं पड़ा होगा। मैंने कोई नरमांस नहीं खाया, ना उस दिन खाया था ना आज। मैं वहां सिर्फ तुमको ही लेने आई थी।
और यह मेरे महामहिम का आदेश था, इसी से मैंने यह माया रची थी। अब तो अशोक का दिमाग ही घूम गया। दिमाग तो उसका पहले से ही घूम रहा था, लेकिन अब तो उसके कुछ समझ में नहीं आ रहा था। उसने बहुत ही आश्चर्य से पूछा, तब मुझको लाने के लिए गई थी? मुझको? हाँ, तुमको ही लेने के लिए गई थी, और इसलिए वह मंजीर वहां छोड़कर आई थी, जिसको देखकर तुम्हारी महारानी लालायित हो गई और तुमको उन्होंने दूसरी मंजीर लाने का आदेश दिया। यह सब हमारी ही रची हुई माया थी। वास्तव में सब कुछ हमारी ही मर्जी के अनुसार चल रहा था, जैसा हम चाहते थे। उन्होंने तुम्हें आने का आदेश दिया, उन्होंने हमारे लिए ही रास्ता साफ किया था। अशोक आश्चर्य के सागर में गोते लगा रहा था। तभी दरबान आया और उसने कहा, चलो महामहिम ने बुलाया है। और स्त्री अशोक को लेकर महाराज के सामने पहुंची। अत्यंत भव्य दरबार था, जिसमें एक ऊंचा स्वर्ण सिंहासन बना हुआ था और अत्यंत बलवान शरीर वाला स्वर्ण मुकुट धारण किए हुए और बहुमूल्य वस्तुओं से सज्जित एक व्यक्ति, जिसे सब महामहिम कहकर संबोधित कर रहे थे, उस पर विराजमान था। सिंहासन पर बैठे हुए उस दीर्घकाय व्यक्ति का मेघ गर्जना के समान स्वर गूंजा, आओ अशोक दत्त आओ, हमारी नगरी में तुम्हारा स्वागत है। तुम्हारी ही प्रतीक्षा थी हमें, हम तुम्हारी ही प्रतीक्षा कर रहे थे। उसके सामने जाते ही अशोक का सिर स्वतः प्रणाम करने के लिए झुक गया। उसने कहा, बैठो अशोक। उसे ससम्मान एक गद्दी पर बिठाया गया। जब अशोक बैठ गया तब महामहिम असुरराज ने कहा, अब हम तुम्हें यहां बुलाने का प्रयोजन बताते हैं। वास्तव में यहां पर एक दानव आया है जिसने हम सबका जीना दूभर कर दिया है। वह बहुत ही बलिष्ठ है और उसे किसी भी तरह से हम हरा नहीं पाते हैं। उसकी वजह से हमें बहुत ही कष्ट है। यदा कदा वह हमें किसी न किसी तरह से सताता ही रहता है। अब तो वह बहुत ही शक्तिशाली हो गया है। मुझे डर है कि कहीं वह हम पर हमला करके हमारे राज्य को छीनने की कोशिश न करे। अशोक को बहुत आश्चर्य हुआ कि इतना शक्तिशाली असुरराज और ऐसी प्रार्थना कर रहा है और एक दानव से इतना डर रहा है। अशोक ने उससे कहा, यह बात समझ में नहीं आ रही महामहिम, मैं धरती का साधारण तुच्छ प्राणी, भला मैं क्या कर सकता हूं? आप जैसे बलवान बलिष्ठ असुरराज और एक दानव से डर रहे हैं, वह आपको कैसे हरा सकता है? मेरी यह सब बातें समझ में नहीं आ रही हैं। असुरराज ने कहा, चलो अब मैं तुम्हें अपनी पूरी कहानी सुना देता हूं। यह बहुत दिनों की बात है। और उसने अपनी कहानी सुनानी शुरू कर दी। मित्रों, असुरराज अलंबक आकाश मार्ग से उड़ता हुआ जा रहा था। सहसा उसके दृष्टि नीचे पड़ी तो उसने देखा आश्रम में एक ऋषि कन्या वहां अपनी सखियों के साथ विचरण कर रही थी। उसके सौंदर्य को देखकर आलंबन उस पर मुग्ध हो गया और वह नीचे उतरा। माया से उसने एक सुंदर वेश बनाया और ऋषि कन्या के पास जाकर पूछा, सुंदरी, तुम कहाँ के रहने वाली हो और इस जंगल में क्या कर रही हो? सुंदरी भी उसके रूप को देखकर मोहित हो गई। उसने अपना परिचय देते हुए कहा, मेरा नाम वसुधा है और मैं यहाँ जंगल में रहती हूँ। ऋषि कौशिक मेरे पिताजी हैं। ऐसा कहकर उसने पूछा, आप कौन हैं? तो उसने जवाब दिया, मेरा नाम अलंबक है और मैं राजकुमार हूं। धीरे धीरे उनका परिचय बढ़कर प्रेत का रूप धारण करने लगा और अलंबक वसुधा से उसी माया रूप में मिलता रहा। धीरे धीरे वसुधा उसके प्रेम पाश में फंस गई तो उसने गंधर्व विवाह कर लिया और फिर उसे अपने साथ ले जाने के लिए आया। तो वसुधा ने डरते डरते ऋषि कौशिक को सारी बात बताई। जब यह बात पता चली तो उन्होंने तपोबल से तुरंत ही उसका मायावी रूप पहचान लिया। ऋषि बहुत ही क्रोधित हुए थे और उन्होंने श्राप दिया, कमंडल का जल हाथ में लेकर कि तूने छल करके मेरी भोली बेटी के साथ कपट व्यवहार किया है। जा, तुझे भी धरती के मनुष्य से ही पराजय का मुख देखना पड़ेगा। जैसा तूने छल किया है वैसा ही तुझको इसका परिणाम भी भोगना पड़ेगा। मनुष्य को तूने छला है, मनुष्य के द्वारा ही तेरा जीना दूभर हो जाएगा। ऐसा कहकर उसने कमंडल का जल छिड़क दिया। फिर आकाश की तरफ मुख करके बोला, हे प्रभु, मैंने पूरे जीवन भर तुम्हारी तपस्या की है। अगर मेरे तप में जरा भी बल है तो मेरी बात को सत्य करना। फिर अपनी पुत्री की तरफ घूमा और उससे कहा, तूने भी मेरे साथ विश्वासघात किया है, तुझे भी इसकी सजा मिलेगी। जानती है यह कौन है? यह दानव अलंबक है। अब तू दानवों के देश में जाकर रहेगी। जब वसुधा को यह वास्तविकता पता चली, ऋषि के पैरों पर गिर पड़ी और क्षमा मांगने लगी। क्रोधित ऋषि का क्रोध जब थोड़ा शांत हुआ तो उसने कहा, इसमें अब कुछ नहीं हो सकता, लेकिन इतना जरूर हो सकता है कि आगे चलकर किसी न किसी मनुष्य से ही तेरा उद्धार भी होगा। फिर ऋषि ने वसुधा को सदा के लिए त्याग दिया। कालांतर में वसुधा ने पुत्री को जन्म दिया, जिसका नाम विद्युत प्रभा रखा गया। वसुधा को व्यवस्था में दानव लोक में आना तो पड़ा, परंतु वह कभी भी अपने परिजनों को नहीं भूली। हमेशा उनको याद करके रोती रहती थी और अपनी भूल पर पछताती थी। विद्युत प्रभा को उसने अपने ही सब संस्कार दिए, जिससे वह दानव जाति से घृणा करती है। उसका विवाह दानव जाति में नहीं, मनुष्य जाति से ही होगा। वह किसी मनुष्य से ही विवाह करेगी। विद्युत प्रभा अब विवाह योग्य हो चुकी है। इसी बीच में यहाँ एक दानव आ गया है। उसने भूचाल सा ला दिया है। पता नहीं वह कितनी अपरिमित शक्तियों का मालिक है। मेरे प्रताप से जो दानव लोक थर्राता है, तो मैं उसके सामने क्यों नहीं जीत पाता हूं, यह मेरी समझ में नहीं आया। तो मैंने इसका भी पता करवाया तो पता चला कि उसको भी वरदान मिला हुआ है और जो हमारे लिए मुसीबत का कारण बना हुआ है। इससे भी हमें किसी मनुष्य द्वारा ही मुक्ति मिलेगी, और वह मनुष्य तुम हो अशोक। मैं? अशोक ने आश्चर्य से पूछा। हाँ, अलंबक ने जवाब दिया, मेरा एक सेवक तुम्हारे राज्य में रहता है जिसका नाम बलाक है। उसके तालाब में कमल के फूल हैं। जब तुम कमल के फूल लेने गए थे, तुमने उसे लड़कर परास्त किया। उसी ने मुझे तुम्हारे बारे में बताया, तभी मैंने तुम्हें बुलाने के लिए अपने सेविका को भेजा था। इतना कहकर अलंबक रुका और फिर कहा, अब तो उसके अत्याचार बढ़ते ही जा रहे हैं। वह जबरन विद्युत प्रभा से विवाह करना चाहता है, जबकि विद्युत प्रभा ऐसा नहीं चाहती। मैं वसुधा और विद्युत प्रभा से बहुत ही प्रेम करता हूं, तो मैं उस दानव से अब हमको मुक्ति दिलानी है। उसके बाद विद्युत प्रभा से तुम्हें विवाह करना होगा। उसके लिए वसुधा ने और मैंने तुम्ही को चुना है। यह सुनकर अशोक सन्न रह गया। उसने मन ही मन सोचा, यह कैसे हो सकता है, वह तो लेखा से प्रेम करता है और उसने प्रतिज्ञा की है कि उसके सिवा कभी किसी के बारे में सोचेगा भी नहीं। फिर उसने सोचा कि अगर मैं अपने मन की सभी बातें प्रकट कर दूंगा तो हो सकता है मुझे मंजीर भी ना मिले, इसलिए अभी सब बात नहीं करनी चाहिए, पहले अपना काम देखना चाहिए। यह विचार करके उसने कहा, ठीक है, मैं दानव वाली समस्या तो निपटा दूंगा, दानव से मैं लड़ लूंगा, लेकिन विवाह वाली बात मैं बाद में आकर करूंगा। पहले मैं महाराज को मंजीर दे आऊं। यह बात सुनकर असुरराज अलंबक बहुत ही प्रसन्न हो गया। उसने कहा, ठीक है ठीक है, इतनी कोई जल्दी नहीं है। सबसे बड़ी समस्या तो दानव की ही है। अब तुम वही काम करो। अशोक ने पूछा, उस दानव का नाम क्या है? अलंबक ने बताया, उस दानव का नाम कपाल सपोटा है। सहसा अशोक का हृदय धड़क उठा। कपाल सफोटा, कपाल सफोटा, कपाल सफोटा। यह नाम बार बार उसके दिमाग में हथौड़े की तरह बजने लगा। उसे अपने भाई ज्वाल दत्त की याद आ गई। बहुत दिनों के बाद उसे अपने बचपन की सारी बातें याद आईं। कई भूली बिसरी घटनाएं उसके सामने घूमने लगी और उसे वह घटना याद आ गई जब उसके भाई ने भूल से चिता में लकड़ी मारी थी और वह दानव बन गया था। अशोक ने अपने मन में सोचा, इसका मतलब वह मेरा भाई ज्वाला दत्त ही है, वही दानव के रूप में अत्याचार करने पर तुला हुआ है। अशोक ने कहा, ठीक है, मैं इस कपाल सपोटा से युद्ध करूंगा और उसे हरा दूंगा, आपका रास्ता साफ कर दूंगा, लेकिन मैं यहां मंजीर लेने के लिए आया हूं। मुझे स्वर्ण मंजीर ले जाकर जोड़ी मिलाकर वह महाराज को देनी होगी। उसके बाद मैं आऊंगा, ठीक है? अशोक ने असुरराज अलंबक से कहा, मैं पहले महाराज चंद्रकेतु को मंजीर पहुंचा दूं और उन्हें मैं अपनी पूरी बात बताकर उनसे इजाजत भी ले आऊं। इससे मैं अपना कार्य पूरा मन लगाकर कर सकूंगा, नहीं तो मेरे मन पर बोझ रहेगा और मैं बेमन से अपना काम करूंगा। आधे अधूरे मन से किया गया काम कभी सफल नहीं होता है। इसलिए आप मुझे इजाजत दें और इस मंजीर की दूसरी जोड़ी मिलवा दें, ताकि मैं उस काम को पूरा कर सकूं जिसका उन्होंने मुझे आदेश दिया था। उनसे मैं अनुमति लेकर भार मुक्त होकर फिर मैं निश्चिंत रूप से होकर आपका कार्य कर सकूंगा। यह सुनकर अलंबक बहुत ही खुश हो गया और उसने कहा, ठीक है, ऐसा ही करो, जैसा तुम चाहो वही ठीक बात है। बस मेरे दोनों कार्य होने चाहिए जो मैंने तुम्हें बताए हैं। अशोक ने कहा, मैं अपने वचन का पक्का हूं। यह मत सोचिए यहां से जाने के बाद मैं आऊंगा नहीं। मैंने जो वचन दिया है वह मैं पूरा करूंगा। ठीक है, चलो हमारे साथ चलो।
अलंबक अशोक को अपने महल में लेकर आया। उसने दासी को आदेश दिया कि इस मंजीर की तरह दूसरी मंजीर लेकर आओ। दासी दूसरी मंजीर लेकर आ गई और उसने अशोक को वह दे दी। अब उसके पास जोड़ी बन गई थी। अब अलंबक ने अशोक के सामने प्रस्ताव रखा, चलो मैं तुम्हें अपने खास उद्यान की सैर करवाऊं। वह अशोक को अपने साथ लेकर अपने उद्यान में गया। वहां की शोभा देखकर अशोक हैरान रह गया। उद्यान के बीच में एक सरोवर था। जब सरोवर को उसने देखा तो उसकी आंखें चौंधिया गईं। उसे सहसा ही अपनी आंखों पर विश्वास नहीं हुआ कि वह जो देख रहा है हकीकत है या कोई सपना। क्या ऐसा भी संभव है? उस विशाल सरोवर में स्वर्ण कमल खिले हुए थे। स्वर्ण कमल तो उसने अपने पूरे जीवन में नहीं देखे थे। सोने के रंग के होने के कारण उनका नाम स्वर्ण कमल था। उन स्वर्ण कमलों की तरफ अशोक की मुग्ध दृष्टि को लक्षित करके प्रसन्न होकर और उत्साहित होकर अलंबक बोला, इनकी एक ही विशेषता नहीं है, यह रंग बदलते हैं, प्रतिदिन अलग अलग रंग के और कभी-कभी सब रंग मिलकर चमकते हैं। एक तो इस समय अलंबक को बहुत खुशी थी कि उसके दो दो काम बनेंगे। दूसरे, जब अपनी चीज की प्रशंसा हो रही थी तो और भी खुशी के कारण फूले नहीं समा रहा था। इसी की वजह से वह हर चीज का खूब उत्साह से वर्णन कर रहा था। हाँ, तो दूसरी विशेषता यह है कि यह कभी भी सूखेंगे नहीं, यह सदैव ही ऐसे ताजे रहते हैं। अशोक के मन में लेखा की तस्वीर नाच उठी। उन कमलों की तरफ अशोक की दृष्टि अभी भी टिकी थी। असुरराज अलंबक ने कहा, क्या यह स्वर्ण कमल तुम्हें पसंद है? तुम इनको अपने साथ ले जाओगे? भला अंधा क्या चाहे, दो आंख। अशोक को मुंह मांगी मुराद मिल गई। उसने कहा, हाँ, राजकुमारी लेखा इन फूलों को बहुत ही पसंद करती हैं। अभी तो मेरे बलाक से लड़ाई हुई थी, कमल ही तो मैं लेने गया था। अलंबक अट्टहास कर उठा और बोला, इनके सामने कुछ नहीं है वे फूल। तुम राजकुमारी लेखा की माला बनाने के लिए इसमें से फूल ले जाओ, यह मेरी तरफ से उपहार रहेगा। ऐसा कहकर उसने सौ कमल के फूल उसको दिए। फिर अशोक से कहा, अब आओ, मैं तुम्हें एक ऐसी चीज देता हूं जो शायद तुम्हें कहीं नहीं मिलेगी। ऐसा कहकर वह अपने भवन में आया और अशोक को लेकर एक छोटे से कक्ष में गया। जैसे ही उसको खोला, एक और अद्भुत नजारा अशोक की आंखों के सामने था।
सामने एक विशाल स्वर्ण कमल रखा हुआ था। उसने वह अशोक को दे दिया और कहा, ऐसे दो ही कमल मेरे पास हैं, जिनमें से एक मैं तुमको दे रहा हूं, दूसरा मेरे पास है। यह मुझे बहुत ही प्रिय है और उससे भी ज्यादा मुझे प्रिय है तुम्हें उपहार देना। यह मैं अपने कर्तव्य की पूर्ति कर रहा हूं, क्योंकि तुमने मेरे दोनों काम करने मंजूर किए हैं, तो इसलिए मैं तुम्हें कृतज्ञता स्वरूप उपहार रूप में दे रहा हूं। अशोक ने आभार प्रकट किया और वह उसी स्त्री के साथ दानव लोक से धरती पर आया। महाराज चंद्रकेतु कई सालों से एक विशाल मंदिर बनवा रहे थे, जो लगभग पूरा होने को आया था। उस मंदिर की शोभा देखने के लिए बड़ी दूर दूर से लोग आते थे। बहुत ही सुंदर और अद्भुत कलाकृति का दर्शनीय मंदिर बना था। अशोक जब राजभवन में दाखिल हुआ तो महाराज चंद्रकेतु उसको देखकर बहुत ही प्रसन्न हो उठे और उन्होंने बड़ी ही प्रसन्नता से उसका स्वागत किया और कहा, अशोक, बहुत ही शीघ्र तुम आ गए, कहाँ चले गए थे? मुझको भी विवरण बताओ। अशोक ने अपना पूरा विवरण सुनाया और वह स्वर्ण कमल मंजीर उनको निकाल कर दिया, जिसको देखकर महारानी का चेहरा प्रसन्नता से खिल उठा और स्वर्ण कमल लेखा को दिए। उससे कहा कि यह फूल कभी मुरझाएंगे नहीं और इनकी विशेषता यह है कि यह नित्य रंग बदलते हैं। यह सुनकर राजकुमारी लेखा की प्रसन्नता का कोई पारावार नहीं रहा। सबसे अंत में अशोक ने वह विशाल स्वर्ण कमल महाराज को दिए। महाराज स्वर्ण कमल की सुंदरता को देखकर मुग्ध रह गए। उसकी एक एक कली से ऐसी सतरंगी और विचित्र आभा फूट रही थी कि वह उस स्थान को भी जगमग कर रही थी। उसे जितना भी घुमाओ उतना ही उसके रंग बदलते थे। महाराज उसको देखकर मंत्रमुग्ध रह गए और उन्होंने खुशी के कारण अशोक को गले से लगा लिया। महाराज ने अशोक से कहा, अशोक, मैं कई दिनों से एक बात सोची थी, लेकिन मैं तुम्हारी परीक्षा लेना चाहता था। तुम मेरी हर परीक्षा में खरे उतरे हो और यह तुम्हारी अंतिम परीक्षा थी। अब तुम मेरी बात को ध्यान से सुनो। यह तो तुम जानते ही हो कि जो भी प्राणी इस धरती पर आया है वह अमर नहीं है। एक ना एक दिन तो उसे जाना ही है। तो मैं इस राज्य को अपने साथ तो ले जा नहीं सकता, इसे तो यहीं छोड़कर जाना है और मेरे इस धरती पर रहने की भी एक सीमा ही है। मैं दिन रात इसी चिंता में रहता हूं कि मेरे बाद इस राज्य का क्या होगा, क्योंकि राजा का कर्तव्य होता है अपनी प्रजा को सुखी रखे, और मैं सोचता हूं कि मेरे बाद भी मेरी प्रजा सुखी रहे। बात यह है कि मैं तुम्हें अपना उत्तराधिकारी बनाना चाहता हूं।
क्योंकि मेरा कोई बेटा नहीं है, इसलिए मेरा राज्य एक योग्य व्यक्ति को मिलना चाहिए जिससे मेरी प्रजा सुखी रहे। तुम वीर हो, साहसी हो, दयालु हो, वे सब योग्यताएं तुम में हैं, इसलिए मैं राजकुमारी लेखा का विवाह तुमसे करना चाहता हूं। ये वे शब्द थे जिन्हें उसने दुराशा मात्र समझकर अपने प्रेम को दबाकर कर्तव्य को प्राथमिकता दी थी। यही वे शब्द थे जिनकी कल्पना मोहक सपने देकर उसको अनगिनत रत्न जगों का उपहार दे गई थी। उन खुली आंखों से देखे गए सपनों से भरी जाने कितनी ही रातें रजनीगंधा के फूलों की तरह महकती रहीं और सुबह निष्प्रयोजन होकर उन्हीं फूलों की तरह झड़कर उसकी आंखों को सूनी और वीरान कर गई थी। उसने तो अपनी एक एकाकी राह चुन ली थी कि उसे अकेले ही चलना है और राजकुमारी लेखा का प्रेम पाथेय के रूप में उसके साथ रहेगा। किंतु अचानक आज यह प्रस्ताव उसके कानों में सहसा मधु घोल गया था। उसका हृदय बहुत जोर से धड़क उठा। उसके मन में कामनाओं के लाखों रस में पुष्प खिल उठे। अदृश्य रूप में जैसे उसके चारों तरफ बहार मुस्कुरा उठी। उसको विश्वास ही नहीं हुआ। एक बारगी तो उसे लगा जैसे वह गिर पड़ेगा, लेकिन फिर उसने अपने आप को नियंत्रण में रखा और कहा, ठीक है महाराज, जैसी आपकी आज्ञा। लेकिन महाराज, मुझे फिर से दानव लोक में जाना पड़ेगा। मैं दानवराज अलंबक को वचन देकर आया हूं कि वहां एक आताताई दानव से लड़कर उनको मुक्ति दिलानी होगी, उनकी सहायता करनी होगी। चंद्रकेतु ने कहा, ठीक है, कोई जल्दी की बात नहीं है, तुम वहां जाओ और उनकी मदद करो। तब तक मेरा यह मंदिर भी पूरा हो जाएगा। मैं तुम्हारे विवाह के उपलक्ष्य में ही उसमें प्राण प्रतिष्ठा करूंगा। अशोक ने अपने घर जाने की इजाजत मांगी। अशोक अपने घर चला गया और अपने मां-बाप को सारी बात बताई। वे भी अशोक की सफलता पर प्रसन्न हुए। फिर ब्रह्मदत्त के मुख से आह निकली और कहने लगे, काश ऐसे अवसर पर आज मेरा बेटा ज्वाला दत्त भी होता तो कितना अच्छा होता। अशोक ने चुपचाप उनकी बात सुनी और मन ही मन कहा कि धैर्य रखो पिताजी, शायद वह दिन भी आएगा। आज रात अशोक बहुत ही उलझन में था और वह सोच रहा था कि यह कैसे विचित्र संयोग से मेरी भेंट हुई है। जिस राजकुमारी की मैं दिन रात कामना किया करता था उसकी राजा ने स्वयं ही रास्ता साफ कर दी है, लेकिन वहां जो असुर राज ने मेरी मदद की है और मुझ पर इतना भरोसा किया है, विद्युत प्रभा के विवाह के लिए मुझसे कहा है, उसका क्या?
उसका मैं क्या करूं? बहुत ही कठिनाई का समय था। दोनों ही पक्ष ऐसे थे कि जिनका पूरा पूरा दबाव था। वह कहीं से भी मुकर नहीं सकता था। वह दोनों से विवाह कर सकता था, लेकिन यह अन्याय होता, क्योंकि हृदय तो उसका लेखा के पास था। विद्युत प्रभा से प्रेम कर ही नहीं सकता था, तो फिर उसके साथ अन्याय होता। आखिरकार उसने आंखें बंद कर ली और कहा, प्रभु तुम ही कोई रास्ता निकालना। जब तुम मुझे यहां तक ले आए हो तो आगे का भी रास्ता तुम ही दिखाओगे। फिर धीरे धीरे उसको नींद आ गई। मित्रों, कथा बहुत ही रोचक मोड़ पर पहुंच गई है। Dev Vaani चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, कथा को स्किप मत कीजिएगा, लाइक जरूर कीजिएगा। आज का प्रभात ऐसे ही अरुण नहीं था। उसकी लालिमा में अशोक के अनुराग का रंग भी घुला हुआ था। उसके दृढ़ निश्चय और लेखा के प्रेम की उष्मा भी थी। अशोक राजमहल में पहुंचा। उसने दरबान से महाराज के पास पहुंचाने को कहा। दरबान उसे महाराज के पास छोड़कर चले गए। वहां पहुंचा तो उसने देखा कि स्वर्ण कमल के पास महाराज खड़े हुए थे और कह रहे थे, काश ऐसा एक और कमल होता, क्योंकि इसको मैं मंदिर के अंदर स्थापित करना चाहता हूं, तो मैं चाहता हूं ऐसा ही एक और कमल होता तो मैं मंदिर के शिखर पर स्थापित कर देता, तो वह कोसों दूर से चमकता और उसकी शोभा अलग ही होती। काश मिल जाता तो कितनी प्रसन्नता होती। अशोक ने यह बात सुनी, फिर वह महाराज से नहीं मिला। अंदर राजमहल में गया। आज लेखा उसे अलग ही ढंग से देख रही थी। उसने कुछ स्वर्ण कमलों की माला बनाई थी जो बहुत ही सुंदर और मोहक लग रही थी और लेखा के रूप को चार चांद लगा रही थी। अशोक हैरान था, आज सब कुछ बदला बदला क्यों लग रहा था। शायद उसे भी महारानी ने बता दिया था। उसे अशोक के साथ अपने विवाह की भनक लग गई थी, इसलिए आज उसकी आंखों में लज्जा भरी हुई थी जो उसके रूप को और भी अद्वितीय बना रही थी। उसकी आंखें जैसे हंस रही थी और उसके शरीर का अंग अंग चंचल हो रहा था, लेकिन अशोक ने उसकी तरफ कोई ध्यान नहीं दिया। लेखा को बहुत बुरा लगा। आज वह अशोक से कुछ कहना चाहती थी तो उसे ऐंठ आ गई। ठीक है, अब वह भी नहीं बोलेगी। लेखा नाराज हो गई थी। कनखियों से लेखा की नाराजगी को देखते हुए और मन ही मन मुस्कुराते हुए उसने महारानी से कहा, महारानी जी, मैं आपसे विदा लेने आया हूं। ऐसा कहकर उसने लेखा की तरफ देखा, जैसे महारानी से कह रहा हो और लेखा से इजाजत मांग रहा हो। फिर बोला, अब यह फूल कभी भी नहीं मुरझाएंगे, इनसे तुम अपनी माला और अन्य आभूषण भी बना सकती हो। बस इतने में ही लेखा का गुस्सा काफुर।
आज पहली बार उसकी नजर लेखा की नजर से टकराई। बहुत कुछ अलग सा, अनोखा सा था। दोनों की निगाहों में हजारों अनसुनी अनकही बातें। जा रहा हूं कहकर अशोक हवा के झोंके की तरह बाहर निकल गया। बाहर वही स्त्री खड़ी थी जो उसको दानव लोक में लेकर गई। अशोक दत्त को अपने राज्य में पुनः देखकर अलंबक बहुत ही खुश हो गया और उसने अशोक से कहा, अब बिना देरी किए कपाल सफोटा पर आक्रमण करते हैं। अशोक ने कहा, ठीक है, जैसी आपकी इच्छा, लेकिन सेना को सजाकर क्या करना है? अलंबक ने कहा, क्यों युद्ध नहीं करना है कपाल सफोटा से? अशोक ने हंसकर कहा, नहीं, सेना की कोई जरूरत नहीं है, केवल आप ही हमारे साथ चलो और केवल देखो। अलंबक को भरोसा नहीं हुआ, इसलिए उसने एक छोटी सी टुकड़ी तब भी सजा ली और टुकड़ी के साथ अशोक की अगुवाई में कूच किया। जल्दी ही वे लोग पहाड़ी के पास पहुंचे जहां पर कपाल सफोटा रहता था। अलंबक ने ललकारा, कपाल सफोटा, देख तो जहां भी छिपा बैठा हो, निकल कर बाहर आ, आज तेरी खैर नहीं। देख तो उससे मुकाबला करने के लिए कौन आया है। पहाड़ी के पीछे से एक भयानक गर्जना हुई और विशाल काय कपाल सफोटा निकलकर बाहर आया। अपनी तलवार लेकर वह दौड़ा। अशोक ने भी अपनी तलवार संभाली। भयानक गर्जना करता हुआ वह दौड़ता हुआ अशोक के नजदीक आया और जैसे ही उसने अशोक को देखा, एक महान आश्चर्य हुआ। उसका विशाल काय शरीर धीरे धीरे घटने लगा। उसका विकृत और भयानक चेहरा बदलने लगा। चेहरे की कठोरता गायब होकर कोमलता का रूप लेने लगी। अलंबक ने बहुत ही आश्चर्य के साथ देखा कि वहां पर कपाल सफोटा की जगह एक अत्यधिक सुंदर युवक खड़ा हुआ था, जिसे देखकर अशोक दत्त भरे गले से चिल्लाया, भैया! और उसने भाव विह्वल स्वर में कहा, अशोक दत्त मेरे भाई! और दोनों दौड़कर गले मिल गए। दोनों की आंखों से आंसू बह रहे थे और वह मां पिताजी के बारे में एक एक बात कुरेदते कुरेदते पूछ रहा था। यह नजारा अपनी आंखों से देखकर अलंबक हैरान रह गया, यह क्या हुआ? तब अशोक दत्त ने अलंबक को सारी कहानी सुनाई और कहा, मेरे भाई को श्राप लगा हुआ था। इसने चिता में जलते हुए शव का कपाल फोड़ दिया था। तब इसका नाम कपाल सफोटा हुआ और यह दानव बन गया था।
आज उसके श्राप की अवधि पूरी हुई और वह अपने रूप में आया है। कपाल सफोटा का अस्तित्व खत्म हो गया। अब जवाल दत्त, अशोक दत्त और अलंबक के साथ उसके भवन में आया। अलंबक ने कहा, तुम दोनों भाई आपस में बातें करो, मैं जा रहा हूं, सवेरे तुमसे बात करेंगे। अब तुम्हें दूसरा वचन पूरा करना है। ऐसा कहकर अलंबक चला गया और दोनों भाई एक दूसरे को अपनी आप बीती सुनाने लगे। दोनों ही भाइयों में एक साल का ही तो अंतर था। पहले भी दोनों मित्र के रूप में ज्यादा रहते थे, भाइयों के रूप में कम। और अब एक नए परिचय के साथ उनका वही सिलसिला फिर शुरू हो गया था। बहुत रात बातें करते करते फिर दोनों भाई निद्रा की गोद में समा गए। सुबह जब अशोक सोकर उठा तो देखा ज्वाला नहीं था। ओह, मैं सोता ही रह गया और ज्वाला घूमने के लिए चला गया। यह सोचकर वह भी उठकर घूमने के लिए चल दिया। आज उसका मन बहुत ही प्रसन्न था। अपनी इस प्रसन्नता के पलों को वह अलंबक के उसी सुंदर उद्यान में बिताना चाहता था। उद्यान में आज उसे बहुत ही आनंद आ रहा था। पंछियों की मधुर कलरव, ठंडी खुशबूदार हवा, हवा में हिलते लहलहाते फलों के दृश्य देख देख कर उसका मन कहीं उड़ा जा रहा था। वह लौटने को ही था, तभी कुछ स्वर उसके कानों में पड़े। खिलखिलाकर हंसने के स्वर, जोश भरी बातें करने के स्वर। वह वहीं रुक गया और उसने थोड़ा आगे बढ़कर देखा, ज्वाला और विद्युत प्रभा बैठे हुए बातें कर रहे थे। ज्वाला ने विद्युत प्रभा का हाथ अपने हाथों में ले रखा था और विद्युत प्रभा बड़े ही प्रेमपूर्ण दृष्टि से ज्वाला को देख रही थी और उसकी बातों को बड़े ही ध्यान से सुन रही थी। अशोक थोड़ा और आगे बढ़कर आया तो उसने सुना ज्वाला कह रहा था, मैं तो शुरू से ही तुमसे विवाह करना चाहता था। जब से तुमको देखा था तभी तुम पर मुग्ध हो गया था, लेकिन तुमने तो मुझे ठुकरा ही दिया था। विद्युत प्रभा बोली, मैं भी क्या करूं, तब तुम दानव के रूप में थे, दानवों को मैं कैसे पसंद कर सकती थी। वह खिलखिलाकर हंस पड़ी, और अब तुम्हारा रूप दूसरा है, तो अब तो तुमको पसंद हूं ना? ज्वाला ने पूछा। विद्युत प्रभा मुस्कुरा कर बोली, वह तो है ही, लेकिन हूं तो मैं वही। ज्वाला शरारत भरे अंदाज में बोला। विद्युत प्रभा तुनक कर बोली, मैं क्या जानूं तुम वही हो, लेकिन रूप तो वह तुम्हारा नहीं ना।
हाँ, वह रूप तो नहीं है। खैर, ज्वाला बोला, लेकिन तुम्हारे विवाह की बात तो तुम्हारे पिताजी ने अशोक के साथ कर दी है। मैं अशोक के साथ विवाह नहीं कर सकती, मैं तो तुमसे प्रेम करती हूं, तो मैं तुमसे ही विवाह करूंगी। अगर तुम्हारे पिताजी नहीं माने तो? मानेंगे कैसे नहीं? अशोक मुस्कुराता हुआ वापस लौट आया। इसका मतलब ज्वाला ने अपना खेल शुरू कर दिया था। उसने रात में अपनी सभी बातें ज्वाला को बताई थी और यह भी बताया था कि वह तो लेखा से प्रेम करता है और अलंबक विद्युत प्रभा से विवाह करने के लिए कह रहा है। तो ज्वाला ने बताया था कि विद्युत प्रभा से तो वह विवाह करना चाहता है। बस दोनों भाइयों ने अपना अपना रास्ता तय कर लिया था। अब तो कोई बात ही नहीं रही। इतने बड़े खुशी के वेग को एकाएक अशोक जैसे रोकने में असमर्थ हो गया। प्रभु धन्य हो, तुमने अपना असर तुरंत ही दिखा दिया। असुरराज अलंबक को अपने पास आते हुए देखकर अशोक ने उठकर उनका स्वागत किया और कहा, आइए आइए, रात में आपने कहा था कि सवेरे बात करेंगे, अब बताएं आप क्या बात करना चाहते हैं? अलंबक ने कहा, अशोक बेटा, बात यह है कि मैं शर्मिंदा हूं। मैंने तुमसे विद्युत प्रभा से विवाह करने के लिए कहा था, लेकिन अब वह ज्वाला से विवाह करना चाहती है। अंदर ही अंदर खुश, लेकिन ऊपर से उदास चेहरा बनाकर अशोक ने कहा, मैं आपके सामने क्या हूं? अब तो आप जो भी कह देंगे वही ठीक है, आप शर्मिंदा ना हो। विद्युत प्रभा अगर मेरे भाई ज्वाला से विवाह करना चाहती है तो भी अच्छा है, कोई बात नहीं। उसकी इस उदारता पर अलंबक बहुत ही खुश हुआ और कहा, तुम धन्य हो, तुमने मेरे सिर से भार उतार दिया। मैं तो यह सोच रहा था कि यह सब कैसे होगा। भव्य आयोजन में विद्युत प्रभा का ज्वाला दत्त से विवाह हुआ। आज वहां से प्रस्थान की तैयारी थी। ज्वाला दत्त, विद्युत प्रभा और अशोक दत्त जाने के लिए तैयार खड़े थे। अलंबक ने उनको सुंदर सुंदर उपहार दिए। अशोक ने उससे कहा, आपसे एक बात कहना चाहता हूं, मांगना चाहता हूं। उसने कहा, हाँ मांगो, क्या मांगते हो? अशोक ने कहा, मैं आपका स्वर्ण कमल चाहता हूं, वह भी मैं अपने लिए नहीं चाहता। वास्तव में महाराज चंद्रकेतु उसे मंदिर के शीर्ष पर स्थापित करना चाहते हैं। अलंबक ने कहा, अरे वह कौन सी बड़ी चीज है? वह बड़ी खुशी से दूसरा स्वर्ण कमल भी ले आया और अशोक को दे दिया और कहा, जब तक मंदिर रहेगा यह स्वर्ण कमल रहेंगे, तो मेरा नाम भी लिया जाएगा। ऐसा कहकर वह मुस्कुरा उठा।
ब्रह्मदत्त और उनकी पत्नी माया बहुत ही उदास बैठे हुए थे। यद्यपि उन्हें यहाँ सब सुख उपलब्ध थे, लेकिन फिर भी अशोक अभी नहीं आया था, इसलिए उनकी चिंता भी थी और साथ ही साथ में आज ना जाने क्यों ज्वाला दत्त की भी बहुत याद आ रही थी। उन्हें ऐसा लग रहा था कि जैसे ज्वाला दत्त उन्हें बार बार पुकार रहा है। उन दोनों का मन बहुत ही बेचैन हो उठा था। तब तक बाहर किसी ने पुकारा, पिताजी, माँ पिताजी। सहसा विश्वास नहीं हुआ, देखा कि सामने ज्वाला दत्त खड़ा हुआ है। यद्यपि बड़ा हो चुका था, फिर भी उसका चेहरा मोहरा तो बदला ही नहीं था। ब्रह्मदत्त और माया को लगा कि कहीं वह सब सपना देख रहे हैं, लेकिन नहीं, वही तो था उनका बरसों का बिछड़ा हुआ प्यारा नटखट बेटा ज्वाला दत्त, वही था। दौड़कर वह उनके गले से लग गया। बेटे का अपने माँ बाप से यह मिलना बहुत ही भावनापूर्ण और करुण था। पीछे अशोक दत्त मुस्कुरा रहा था। ब्रह्मदत्त का गला खुशी के मारे भर आया और उन्होंने कहा, बेटा, तुमने मुझे आज वह खुशी दी है जिसका मैं शब्दों में वर्णन नहीं कर सकता हूं। तब तक उनकी निगाह पीछे की ओर गई और उन्होंने देखा कि अप्सरा सी सजी हुई एक युवती खड़ी है। उन्होंने प्रश्नवाचक दृष्टि से ज्वाला और अशोक को देखा तो उन्होंने कहा, पिताजी, आपकी बड़ी बहू विद्युत प्रभा है। बहू विद्युत प्रभा ने चरण स्पर्श किया तो वृद्ध दंपत्ति का जीवन धन्य उठा। आज फिर पुनरावृत्ति हो रही थी। आकाश की ओर हाथ उठाकर ब्रह्मदत्त कहने लगे, मान गया मैं तेरी लीला को प्रभु, जितना लिया उससे सौ गुना ब्याज जोड़ कर दिया। मेरी भूल थी जो मैंने तेरे न्याय पर शंका की थी। धन्य हो प्रभु, धन्य हो, मेरा जीवन सफल कर दिया। आज पूरा नगर नववधु की तरह सजा हुआ है। पूरे नगर में आनंद की सरिता बह रही है। पूरे नगर में धूम मची है। राजकुमारी लेखा और अशोक का विवाह हो रहा है। समस्त नगर वासियों में उत्साह की लहर दौड़ी हुई है। आमोद प्रमोद की भरपूर व्यवस्था की गई है। बड़े ही भव्य समारोह में राजकुमारी लेखा और अशोक दत्त का विवाह हुआ। नगरवासियों के लिए दोहरा कौतुक और मनोरंजन है। एक तो लेखा का विवाह, वह तो है ही, दूसरा कौतुक और आश्चर्य है। बरसों से बन रहा मंदिर जो आज पूरा हो गया है और लेखा के विवाह के उपलक्ष्य में उसकी प्राण प्रतिष्ठा होने वाली है। सभी गणमान्य व्यक्तियों और पुरोहितों के साथ प्राण प्रतिष्ठा करने के लिए महाराज चले।
उनके मुख से एक ठंडी सांस निकल गई। यह स्वर्ण कमल अंदर सजा हुआ मंदिर की कितनी शोभा बढ़ा रहा है। काश एक ऐसा ही और स्वर्ण कमल होता। उनके चेहरे की तरफ ध्यान से देख रहे अशोक ने उन्हें झट से स्वर्ण कमल दिया। उनका चेहरा खिल उठा। जितना वह घूमता है उतने रंग बदलता है और सतरंगी किरणें फूटती हैं। इसलिए मंदिर के ऊपर उसे इस ढंग से स्थापित किया गया कि वह हर तरफ घूमता रहता है। गगनचुंबी मंदिर और उसके ऊपर विशालकाय स्वर्ण कमल चारों तरफ चक्र की तरह घूमता हुआ अनवरत सतरंगी प्रकाश को चारों तरफ फैलाता हुआ लोगों को अजूबा लग रहा था। लोगों की आंखें चुंधिया रही थी। सभी एक दूसरे से पूछ रहे थे, क्या है यह स्वर्ण कमल? एक दूसरे से बात होती हुई धीरे धीरे हवा में खुशबू की तरह सबके पास फैली जा रही थी। यही तो है वह अद्भुत स्वर्ण कमल, स्वर्ण कमल, स्वर्ण कमल।
दोस्तों, आपको यह कथा कैसी लगी? अपने विचार और सुझाव कमेंट में जरूर दें। हमारी कथाओं को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, हमारी कथाओं को शेयर जरूर करें जिससे लोगों को अच्छा ज्ञान प्राप्त हो। जय श्री राम भक्तों।